आज हम baingan masala की एक ऐसी recipe बना रहे हैं जो जल्दी भी बनेगी और स्वाद में भी लाजवाब होगी। और देखिए, ये दिखने में ही कितनी टेम्पटिंग लग रही है और खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट है। Welcome back to susam kitchen magic by Monika. baingan को अच्छी तरह से धोकर सुखा लिया है और अब हम बैंगन का ये पार्ट अगर थोड़ा बड़ा है तो इसे कट कर लेंगे, इसे पूरी तरह से रिमूव नहीं करेंगे। और ये डंठल अगर थोड़ी ज़्यादा बड़ी है तो इसे भी थोड़ा सा कट कर लेंगे। और और बैंगन को जैसे मैंने काटा है इस तरह से बीच में से कट कर लेना है। बैंगन एक साथ जुड़ा रहे इस बात का ध्यान रखें। अभी बैंगन को हम इसी तरह से काट कर तैयार कर लेंगे। ये देखिए, आप अच्छी तरह से देख लीजिए, बरसात का मौसम है, अगर कहीं कीड़े हैं तो बीच में से तो उस पार्ट को भी आप हटा दीजिए। इसी तरह से हम अपने सभी बैंगन काट कर तैयार कर लेंगे। ये बैंगन की सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है, आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। बहुत ज़्यादा मसाले भी इसमें नहीं डालने होते और फिर भी ये बनकर बहुत ही टेस्टी लगती है। बैंगन हमारे कटकर सभी तैयार हो गए हैं। अब एक कढ़ाई में तेल गरम कर लेंगे। यहाँ मैंने सरसों का तेल लिया है। सरसों के तेल में ये सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है। आप चाहें तो कोई भी ऑयल या घी ले सकते हैं। ऑयल को मैंने एक बार चारों तरफ से घुमा लिया है कढ़ाई में और अब हम बैंगन को कढ़ाई में डाल देंगे। बैंगन ऑयल को बिल्कुल भी नहीं पीते हैं। इसी ऑयल के अंदर ही हम अपना तड़का भी तैयार कर लेंगे, हमें दूसरे ऑयल की ज़रूरत नहीं होगी। कढ़ाई को मैंने ढक दिया है, करीब पाँच मिनट के लिए मैंने ढका था और अब हम इसे एक बार पलट लेंगे। बैंगन को हमने सभी को दूसरी साइड से पलट लेना है। यहाँ हमारे करीब 90% बैंगन पक जाएंगे और जल्दी ही ये पककर तैयार हो जाते हैं। एक बार दो मिनट के बाद मैंने कढ़ाई में अंदर ऐसे ही घुमा दिया है और देखिए हमारे बैंगन करीब सात से आठ मिनट मुझे लगे हैं। लो फ्लेम पर हमने पकाया है और हमारे बैंगन यहाँ पक गए हैं। और देखिए तेल हमारा वैसे ही है, बिल्कुल भी बैंगन ने पिया नहीं है। बहुत ही अच्छे बैंगन इस तरह से बनकर तैयार होते हैं। आप एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करें, सबको बहुत पसंद आएंगे। मसाले की तैयारी कर लेते हैं। दो मीडियम साइज़ की प्याज ली हैं और उन्हें बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया है। यहाँ हमें प्याज को पीसना नहीं है, इसी तरह से बिल्कुल बारीक कट करके हम masala बनाएंगे। बहुत ही टेस्टी masala इस तरह से बनकर तैयार होता है। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। सब्सक्राइब करना एकदम फ्री है, मुझे हेल्प होगी। यहाँ तीन मीडियम साइज़ के टमाटर ले लिए हैं और इन्हें भी बारीक चॉप कर लेंगे। देखिए दो मीडियम साइज़ की प्याज ली थी और तीन मीडियम साइज़ के टमाटर हमें लेने हैं। टमाटर की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा रखनी है प्याज से। इन्हें भी हम बिल्कुल बारीक चॉप कर लेंगे। इन्हें भी बिल्कुल भी पीसने की ज़रूरत नहीं है, इसी तरह से आप बारीक कट कर लीजिए। अब वही ऑयल है जो हमने बैंगन को फ्राई करने के लिए लिया था, इसे हम गरम कर लेंगे और इसके अंदर हींग और जीरा डाल देंगे।
जीरा भुन गया है, अब हम इसके अंदर प्याज डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पर बराबर चलाते हुए प्याज को अच्छी तरह से भून लेंगे। प्याज को बराबर चलाते हुए भूनें, नहीं तो कहीं से कम, कहीं से ज़्यादा भुन जाएंगी तो मसाले का टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। जब हम बराबर चलाते हुए प्याज को भूनते हैं, एक बराबर प्याज भुनकर तैयार होती हैं और हमारा masala भी अच्छा बनता है। प्याज हमारी भुन गई हैं। अब मैं इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और उसे करीब 30 सेकंड के लिए ही भून लेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है, ये पहले से ही पका हुआ होता है। अब हम इसके अंदर डालेंगे मसाले। गैस की फ्लेम एकदम लो रखेंगे। धनिया पाउडर डाल दिया है। अब हम डाल देंगे आधा चम्मच सौंफ। दरदरी कुटी हुई सौंफ है, बहुत ही टेस्टी लगती है इस सब्जी में जब हम सौंफ डालते हैं। साथ में डाल देंगे हल्दी पाउडर, गरम masala और यहाँ मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ली है। कश्मीरी लाल मिर्च डालने से सब्जी के अंदर बहुत ही अच्छा कलर आता है। आपको अगर तीखा पसंद है तो आप थोड़ी नॉर्मल लाल मिर्च पाउडर भी डाल लीजिए। मसाले को एक बार चला लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, masala जल ना जाए, इसीलिए हमें गैस को लो फ्लेम पर बिल्कुल रखना है। करीब एक मिनट मसाले को भूनने के बाद हम इसके अंदर टमाटर डाल देंगे। गैस की फ्लेम का आप ध्यान रखें, अगर ज़्यादा तेज़ होगी तो मसाले जल जाएंगे। अब हमें डाल देने हैं इसके अंदर टमाटर और टमाटर और प्याज वाले मसाले को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। और जैसे ही टमाटर और मसाले आपस में मिक्स होते हैं, देखिए कितना अच्छा कलर आया है मसाले का। गैस की फ्लेम आप लो ही रखें। और अब हम इसे ढककर करीब पाँच मिनट के लिए पका लेंगे, जिससे हमारे टमाटर एकदम सॉफ्ट हो जाएंगे। करीब पाँच मिनट हो गए हैं, देखिए टमाटर हमारे सॉफ्ट हो गए हैं और masala भी पक गया है। इस तरह से दबाते हुए एक बार हम टमाटर को मैश कर लेंगे और इसमें एक टेबल स्पून मैं डाल रही हूँ मूंगफली का पाउडर। अगर आपको मूंगफली पसंद नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। साथ में मैं नमक भी अभी डाल रही हूँ। मूंगफली के पाउडर से ये सब्जी का टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा लगता है। एक बार और मिक्स कर देंगे और दो मिनट के लिए और हम ढककर पका देंगे, जिससे इससे मसाले और भी अच्छी तरह से पक जाएंगे और मूंगफली के अंदर भी ऑयल होता है वो भी रिलीज़ होगा और भी अच्छा masala बनकर तैयार होगा। सिर्फ दो मिनट के लिए हमें ढकना है और देखिए मसाले के से घी बिल्कुल अलग हो चुका है और कितना अच्छा masala बनकर हमारा तैयार हुआ है। करीब आधा कप मैं पानी डाल रही हूँ, एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब हम इसके अंदर baingan डालेंगे। यहाँ मैं एकदम ड्राई masala तैयार कर रही हूँ। अगर आपको मसाले के अंदर थोड़ी ग्रेवी पसंद है तो आप तो आप थोड़ा पानी ज़्यादा डाल लें। baingan देखिए ये काफ़ी हद तक पके हुए ही हैं, नाइन्टी परसेंट से भी ज़्यादा ही मुझे पके हुए लग रहे हैं। baingan को हम इस तरह से कढ़ाई के अंदर ट्रांसफ़र कर देंगे और एक बार ये जो ग्रेवी बिल्कुल हल्के हाथों से थोड़ा थोड़ा बैंगन के ऊपर ग्रेवी लगा लेंगे, जिससे कि बैंगन हमारे टूटे भी नहीं और अच्छे से ग्रेवी के अंदर बैंगन पक जाएं। ग्रेवी का टेस्ट बैंगन के अंदर अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाए। करीब पाँच मिनट के लिए हम इसे ढक देंगे, जिससे बैंगन में अगर थोड़ी बहुत कमी है तो वो भी अच्छे से पक जाएगा और ग्रेवी को एब्जॉर्ब भी कर लेगा। पाँच मिनट के बाद एक बार बैंगन को दोनों तरफ से घुमा देंगे, जिससे कि पूरी अच्छे तरह से बैंगन पक जाएं और ग्रेवी में मिक्स हो जाएं। हल्के हाथों से चलाएं, जिससे कि बैंगन टूटे भी ना। सिर्फ दो मिनट के लिए और हमें ढककर पका लेने हैं। सब्जी हमारी तैयारी है। दो मिनट हो गए हैं और देखिए कितना अच्छा masala बनकर तैयार हुआ है और कितनी अच्छी सब्जी लग रही है। ये टेस्ट में भी बहुत ही अच्छी होती है। एक बार अच्छे से बैंगन और सब्जी को चला लेंगे, हरा धनिया डाल देंगे, मिक्स कर लेंगे और इसके बाद हम इसे सर्व करेंगे। आप इसे रोटी, पराठा, नान चाहे जिसके साथ खाएं, बहुत ही टेस्टी सब्जी लगती है। एक बार ज़रूर ट्राई करें। मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.